वीडियो को शुरू करने से पहले एक ब्रीफ देना चाहता हूं कि भाई जो आइफून 12 मीनी है इसको उपर मैंने दो तिन वीडियो बनाया है और कुछ वीडियो में मैंने इसका रेफरेंस भी दिया है कि यह क्यों फ्लॉप हो रहा है और एक्जैक्ली क्यों लोग इसको प् प्राइस ड्रॉप होगा प्राइस ड्रॉप होगा जो आइफोन 12 मीनी पर्ष का बता आइस हो इंप्राइब करो धार साथमेच बिल खण प्रेश करें हम्या का यह छैनल आउंड क्यों प्लीस ड्रॉर्स न आपको प्रक् joki对स आंठेल प्लीश सब्सक्राइब कर कीजिए तो चलिए इस वीडियो के शुरू करने से पहले फर्स्ट पॉल अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम ट्विटर यह दोनों सोचल मीडिया के प्लेटफोर्म में फॉलोव नहीं किया है इन सम किसी में अगर किसी ने फॉलोव नहीं किया है सीधी बाशा में बोल रहा अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको 60,900 का ओफर दिखेगा वह एक्जैकली 60,900 का ओफर नहीं है यह HDFC के कार्ट के बाद यह ओफर आपको दिखे यह चीज वैलिट टपके टाइम होगी अगर आप Amazon पर सच करते हो 64GB का iPhone 12 Mini तो आपको 65,900 का पढ़ेगा फिर अगर इंस्टेन डिसकाउंट आपको मिले जब आप iPhone 12 Mini को पर्चेस करोगे तो आइग्जैकली जो ओफर है तो iPhone 12 Mini का जो प्राइज 64GB का वो 69,000 से स्टार्ट होता था बट अभी इसका सेल इतना अच्छा चल नहीं रहा है ओनलाइन ओफलाइज वाली वहां पर भी इतना अच्छ पर्चेस करना है तो इसके लिंक दी है डिस्रेप्शन में 64GB की 128GB की और 256GB की तो यह बैटा डील हो सकती है आपका लिए iPhone 12 Mini अगर आप पर्चेस कर सकते हो तो आप पर्चेस करो अभी बैटा डील ओफर मिल रहा है और यह जो ऑफर है एक्जैकली मुझे नहीं पता कि बाइ रहेगा तो भाई अगर आप पर्चेस करना चाहते हो तो आप पर्चेस करो लिंक है डिस्रिप्शन में और जो 64GB के बाद जो 128GB आता है iPhone 12 Mini का वह आपको मिलता है 71,900 का अगर आप इस पर भी अपलाए काते हो 6000 रूपीज का HDFC का कार तो आपको अच्छा का सब बैटर डील मिलेगा इस पर भी और उपर से एक और बात नोट कने वाली बात है यहां पर शायद से कुछ डिमांड ज्यादा होगी तो उसका प्राइस ज्यादा होगा और किस कलर की क्या डिमांड कम होगी तो उसके उपर भी प्राइस कट आपको ज्यादा पर मिलता हूँ दिखेगा तो यह चीज आप नोट कर सकते हैं पर्चेस टाइमिंग पर आपको बहुत अचा ओफर मिल रहा है एमेजोन पर जाके ऊथराइस जो वेबसाइट है वहाँ पर लास्ट में बसता है आइपोन ट्वैल मीनी टू फिफ्टी सिगी रैट कलर में यहां पर एग्जैक्ली जो प्राइजिंग है वह एटी वान या फिर एटी टू या फिर एटी थाउजन तक जा रही है लास्ट म कोई भी आइफोन 12 सीरीज का फून खरित हो या फिर एपल का कोई भी पुरान वाला आइफोन या फिर आइफोन 11 यहां से खरिकते हो एमेजोन से फिलिपकार्ट से कहीं से भी खरिकते हो ना तो आपको HDFC का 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 6,000 रुपीज का इंस्टेंट डिसकाउंट मिलने वाला है यह चीज आप नोट कर सकते हैं तो आइफोन 12 के बारे भी आपको बता देते हैं उसका प्राइस ड्रॉप कितना हुआ है तो 79,425 रुपीज का आपको ऑफर मिलता है आइफोन 12 64GB पर नीचे अगर आप दिखते हो 128GB तो आपको मिलता है 84,889 रुपीज का तो यहां पर आपको प्राइस कट नहीं करना चाहिए था 11 रुपे 400 रुपे का ओफर देने से क्या मतलब होता है मुझे को समझ में नहीं आ रहा है बट यहां से अगर आप आइफोन 12 खरीपते हो तो मेरे असाब से मुझे लगता है वह एक बैटर डील नहीं होगी अगर आप आइफोन 12 12 प्रो या फिर 12 प्रो मैक्स करें तो तो आपको तीन हजार चार हजार तक का ओफर मिलता है आइफोन 12 प्रो सीवीज पे उसमें 12 प्रो मैक्स को भी गिन रहा हूं मैं मेरे हजब से मुझे लगता है यह जो प्रोड़क्त है बेर लाग वह बहुत एक्सपेंसिव होता है मैंने भी अपने ममी का लिए आइफोन 12 प्रो मैक्स खरीदने गया था फ्लाइन में जाके खरीदा था वहां पर बैटर डील मिल गए थी जो प्रोड़क्त होते हैं अगर आप उलनाइट से मंगवाते हो तो भाई स्कैम भी हो सकता है बहुत लोगों ने आइफोन 12 प्रो य बहुत लोग को डमी प्रोड़क्त मिला था तो उसके हसाब से भी बोल रहा होंगे यह तो प्रोड़क्स होते हैं जो लाक रुपे उपर होते हैं उनको खरीद नहीं नहीं चाहिए यहां से बट अगर को अच्छी डील मिलती है अगर आप लाक रुपे उपर की चीज़ ले अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है लाइक करो शेयर करो सब्सक्राइब करो अगर आपको इसे इंफॉर्मेटिव अपडेट चाहिए चैनल की दो से प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और आपको एंड्रोइड के रिगार्डिंग कुछ स्टफ चाहिए आपको एपल क झालब के रिगार्डिंग स्टफ चाहिए सो सपोर्ट किजिये और क्या कि लिए भाई इन आप कि अ कि कि अ